नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे इस वीडियो चैनल पे। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि cup pattern कैसे जनरली बनता है और किस टाइम फ्रेम पे बनता है और हम इसे कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर हम cup pattern की बात करते हैं तो हमेशा इसको ब्रेकआउट के होने के बाद में हम इसमें बाय करते हैं, एंट्री लेते हैं और अपना एक प्रॉफिट जनरेट कर लेते हैं। cup pattern की अगर हम बात करें तो इसे हम वीकली या मंथली टाइम फ्रेम पे ही यूज करते हैं। इसके अलावा अगर हम इसे कहाँ यूज नहीं करते हैं तो इंडेक्स में, कमोडिटी में एंड करेंसीज में हम इसे बिल्कुल भी यूज नहीं करते हैं। इंडिविजुअल कुछ कंपनीज होती हैं जहां पे हम इस cup pattern को यूज कर सकते हैं, बना सकते हैं और देख सकते हैं। और ये आपको cup pattern हर जगह नहीं मिलेगा। ये अगर ये आपको छोटे टाइम फ्रेम पे अगर बना हुआ मिलता भी है तो वो एक तरह से वोलेटिलिटी का काम करता है, वोलेटिलिटी के वोलेटिलिटी का वर्क करता है, ठीक है। तो जनरली ये जो वर्क करता है वो लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए या लॉन्ग टाइम फ्रेम पे ही वर्क करता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपको एक cup pattern बनता हुआ दिखाई दे रहा है। cup pattern बना, फिर इसने एक अपना हैंडल बनाया, ठीक है। इसका जो ये रेजिस्टेंस पॉइंट है इसने इसको ब्रेकआउट किया और यहाँ पे आप मिनिमम target अपना फिक्स कर सकते हो। जैसे हम सेकेंड इमेज में अगर देखें तो यहाँ पे आप देखोगे कि इसने रेजिस्टेंस लाइन है, सेम यही cup pattern बना, ठीक है। ये जो ड्यूरेशन होता है ये आपका महीना भी हो सकता है, साल भी लग सकते हैं और इसमें कितने महीने कितने साल लगेंगे ये किसी को भी कंफर्म नहीं होता है। लेकिन हाँ, ये आपका धीरे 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 चलेगा और इसका बस थोड़ा सा हमें ये लॉस होता है कि ये हमेशा हमें थोड़ा ऊपर जाकर बाय करना होता है, थोड़ा महंगा बाय करना होता है, इसलिए प्रॉफिट हमारा थोड़ा सा लिमिटेड होता है। और रेजिस्टेंस लाइन को ये जब ब्रेक करेगा उसके बाद में हमने यहाँ पे एंट्री की। और यहाँ पे एक चार्ट आप देख सकते हो। अगर मैं चार्ट की बात करूँ तो आप यहाँ पर cup pattern बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए रेजिस्टेंस लाइन हो गया, ये आपका कप हो गया और इसने ये हैंडल आपका यहाँ पे क्रिएट किया और जैसे इसने रेजिस्टेंस लाइन को क्रॉस किया यहाँ पे हमने एंट्री की और आप अपना यहाँ पे प्रॉफिट देख सकते हैं। जनरली हम यहाँ पे आ गए एंजल ब्रोकिंग के। तो अगर आपके पास में एंजल ब्रोकिंग का डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। आप वहां से जाकर एंजल ब्रोकिंग डाउनलोड कर सकते हैं, डीमैट अकाउंट डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, उसका कोई भी चार्जेस नहीं है। तो यहाँ पे आप जाके आप देख सकते हो जैक्सन फार्मा है, जैक्सन फार्मा का एक स्टॉक है मैंने लिया हुआ है और यहाँ पे आप देखोगे कि ये इसका रेजिस्टेंस लाइन मैंने ड्रॉ किया हुआ है, नीचे से ये cup pattern बना है। अब अगर मैं इस टाइम ड्यूरेशन की बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं दो हज़ार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह तक ये ऐसे ही चला है। उसके बाद जैसे ये ब्रेकआउट करता है इसने अपना हैंडल बनाया और यहाँ पे आप प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो ये एक लिमिटेड प्रॉफिट हो गया, ये सालों साल महीने का प्रॉफिट होता है, ठीक है, साल या महीने लग सकते हैं इसको बनने में। अगर मैं दूसरे स्टॉक की बात करता हूँ और मैं दूसरे स्टॉक की बात करता हूं तो आप बालकृष्ण देख सकते हैं। बालकृष्णा आपने यहाँ पर देखा दो हज़ार उन्नीस में इसने कप पैटर्न बनाना स्टार्ट किया, महीने महीने दो हज़ार बीस में इसने जाके ब्रेकआउट किया। दो हज़ार बीस में मतलब बारह महीने की गैपिंग के बाद में इसने ब्रेकआउट किया और यहाँ पे आप देख सकते हो उसके ब्रेकआउट के बाद में आपका प्रॉफिट कितना यहाँ पे बनता है, सीधा हज़ार पॉइंट का आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता है। अगर मैं हज़ार पॉइंट की बात करूँ तो ये आपका जो ब्रेकआउट हुआ वो आपका ब्रेकआउट तेरह सौ ग्यारह पे है और अगर मैं इसका एग्जिट की बात करता हूँ तो आपने छब्बीस सौ साठ पे जाके इसको एग्जिट किया, मतलब हज़ार बारह सौ रुपये का यहाँ पे आपने पॉइंट बनाया, उसके बाद में आपने यहाँ से एग्जिट किया। तो इस तरह से कप पैटर्न जो है हम यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं, बना सकते हैं और इसे किस तरह से चार्ट पे देखना है ये भी, ये भी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं। अगर आपके पास में अपना डीमैट अकाउंट नहीं है तो डीमैट अकाउंट के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है, वहां से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका कोई भी चार्जेस नहीं है। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा जिससे आपके पास में नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको आने वाली वीडियोस के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।